एक समय की बात है, घने जंगल में एक शक्तिशाली शेर रहता था, एक दिन शेर अपनी गुफा में सो रहा था, तभी एक छोटा सा चुहा उसके पैर पर दोड़ते हुए निकल गया, शेर गरजते हुए जाग गया और उसने चुहे को अपने बड़े पंजे से पकड़ लिय क्रिपिया मुझे जाने दो, चुहे ने कापते हुए कहा, कभी न कभी मैं आपकी मदद कर सकता हूँ शेर ने हस्ते हुए कहा, तुम जैसे छोटे जीव मेरी क्या मदद कर सकते हो, लेकिन उसने चुहे को छोड़ दिया, जाओ, मैं तुम्हें जाने देता हूँ शेर ने कहा, कुछ दिनों बाद, शेर जंगल में घूम रहा था जब वह शिकारी के जाल में फंस गया, उसने बहुत कोशिश की, लेकिन वह खुद को छुड़ा नहीं पाया, शेर ने गुस्से और डर में गर्जना शुरू कर दिया चुहें ने शेर की गरज सुनी और उसकी मदद के लिए दोड़ा, चिंता मत करो, शेर महोदै, मैं आपको बाहर निकाल दूँगा चुहें ने कहा, चुहां अपने नुकीले दान्तों से रस्यों को काटने लगा, कुछ ही देर में, शेर आजाद हो गया शेर ने कृतग्यता से कहा, मैंने नहीं सोचा था कि तुम मेरी मदद कर सकते हो, छोटे चुहें, लेकिन तुमने मेरी मदद की चुहें ने उत्तर दिया, छोटे दोस्त भी बड़ा फर्क ला सकते हैं शेर और चुहां अच्छे दोस्त बन गए और शेर ने कभी भी किसी को छोटा नहीं समझा कहानी की सीख यह कहानी हमें सिखाती है कि छोटे से छोटे जीव भी बड़ी मदद कर सकते हैं और दया कभी व्यर्थ नहीं जाती हमेशा दयालों बने और दूसरों को उनकी कद या दिखावट से कभी भी कम ना के